उत्तर प्रदेश के हर दोई जिले में योगी सरकार की बदहाल स्वास्त विवस्ता की पोल उस वक्त खुल गई जब एक घायल युवक का इलाज मोबाइल की लाइट जला कर किया जा रहा था योगी सरकार वैसे तो स्वास्त सुविधाओं के नाम पर बड़े बड़े दावे करती है लेकिन यूपी में स्वास्त सुविधाओं पटरी से उत्री हुई ही नजर आती है उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले में एक सामुदाइक स्वास्त केंद्र में दुरगटना में घायल एक युवक का मोबाइल की टॉर्च की रोशनी में उपचार किया जा रहा है जानकारी पर डिप्टी सीमो मौके पर पहुंचे और जाच की सीमो जावेत ने मामले में कारेवाई का भरोसा दिलाया आप तस्वीरों में साब देख सकते हैं कि किस तरह से एक घायल युवक का इलाज टॉर्च की रोशनी में किया जा रहा है इस में आमला समयनना आए ऐसी बिलगराम का है और इलाज नहीं हो रहा है उसमें वो प्रक्रणा यह है जो प्रतम है जो अभी इंवर्टर भी है और वो चल उसकी एपल जल रही थी लेकिन उसकी रोशनी परियाप्त ना होने के खारण जो मरीज के ड्रिफ लगानी थी हो तो नस्देखने लिए तो डार्क अपलेक्शन था उसकी नस्देखने लिए टोर्च का सारा लिया जा जा